कितने सवाल पूच है मतलब कमेंट सेक्षन भार डाला है आप लोगों ने तो दोस्तों आज की विडियों बात करेंगे आस्क हैपी एपिसोड के बारे में आस्क हैपी एपिसोड एक ऐसा एपिसोड है जहां पर आपके जो कमेंट सेक्षन होते है उसको हम जवाब देते हैं इस वीडियो के थुरू तो आप सभी का इसमें स्वागत है और शुरुवात करते हैं वीडियो की लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पर पहले पार विरिट किया है तो सब्सक्राइब का बटन तो दबाई दीजिए घंटी वी बज़ाई के टन टना टन शुरुवात करत सब्सक्राइब करें उसके लिए टीवी मार्केट में लाई है 2020 में और पिक्चर कॉलिटी की जहां पर बात करें तो यहां पर मुझे लगता है कि कुछ हद तक बीट कर सकती है वीडियो की टीवी और इसी के साथ साथ जो उन्होंने नहीं एक टेक्नॉलीजी लाई जिसके दुरू पिक्चर कॉलिटी इन्हांस होगी जिसको वीडियो बोल रहा ह इसी के साथ साथ उसमें sound output भी बढ़ा दिया है जिसके दुरू आपको एक cinematic या बोलते हैं थेटर वाला एक होम थेटर वाला experience आया तो यह सब पर अच्छे फैक्टर कंसीडर करने याद मुझे लगता है कि बजट ब्राइंट को छोड़ दो LG सोनी सैमसंग को भी टक कर दे स है तो भाई बिसिकली यह मैंने मेरे सेटिफिट के विडियो बनाया था कि आप कैसे अपलाए कर सकता ओनलें तो यहां पर मैं कहना चाहूंगा गाफूर भाई कि यहां पर आपको दो को वार्ड नमबर बेसिकली कैसा होता है कि आपके एरिया की सब से डिवाइड होता है ब मतलब इस्ट और वेस्ट तो उसके इसाप से यह वार्ड नमर डिषाइड होगा तो आपको एक बार बीम से में चेक आउट करना है पता लगाने कि आपके एरिया का वार्ड नमबर क्या है उसी कि इसाप से आपको ऑनलाइन सब्मिशन जब कर रहे हैं मैरे रिजिश्य करना है ध्यान से और उसी वार्ड में आपको जाके फॉर्म सब्मिट भी करना है और सारे विटनेस के साथ ले ले लेते हैं अगले सवाल को तो यहां पर मुर्थी एन वह बोल रहे हैं कि भाई ब्रदर प्लीस तेल में विच वन इस बेटर मैं 4x 2020 और वियू मुवी 55 इंच तो यहां पर मैं देखो अब भी तक तो मैं ठीक थाग लगती थी लेकिन यहां पर वियू को जो सिनमा ओली टीवी आई हो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगे मतलब पिक्चर कॉलिटी बह 34,000 रुपीज का है हाला कि मैंने आज Amazon पर देखा वह उसका प्राइस एक हजार रुपे बढ़ गया इडून नो क्या ऐसा मतलब धोका जड़ी क्यों हो रहा है भाई वी ओल ऐसा क्यों कर रहे कि यहां पर उन्होंने पहले प्राइस बोली थी 34,000 रुपीज लेकिन आज सु बाद में अगला सवाल है यहां पर इर्शात शायर जी का ओ बोल रहे है भाई कि सर आईपीज पैनल बेस्ट होता है या वी ये पैनल गुड लाइफ किसकी बेस्ट होती है तो देखो इर्शात बाई ऐसा है ना कि यहां पर IPS पैनल और वी ये पैनल दोनों जबरदस होते है प्रवाइब करें लेकिन दूनों ही पैनल बहुत अच्छे होते हैं आपको अच्छे एंगल्स मिल जाते हैं जिसके तुरू आपको साइड से देखो कहीं से भी देखो ब्लैक निए दिखने मिलेंगे अगर आपको सामने से देखना है अगर थोड़ा हलका फुल का साइड से देखो को उसमें कोई प्रॉलम नहीं कि लेकर अगर एकदम साइड से देखो को आपको ब्लैक दिखने मिलेगा विए पैनल में तो यह एक चीज मुझे लगती ही कि मतलब भाई दोनों में डिफरेंस है पी शॉगुले चॉगुले जी बोल रहा है है यहां पर की वी पर्चेश वीयू प्रीम फिफ्टी फाइव एंच एंड्रोइट बट लुक्स तो बी स्मॉल फॉर हॉल तो वी डिसाइड दो चेंग सिक्टी फाइंच पिक्सल फॉर के स्मार्ट एलेड टीवी तीवी तीव इन डिफ्रेंस इन पिक्चर कॉलिटी तो डॉक्टर साब जी मैं यह बोलना चाहूंगा यहां पर कि भाई टीवी का मॉडल नमर से मैं सिर्फ और सिव आपको स्क्रीन साइड चेंज ओले तो पिक्चर कॉलिटे में कुछ फरख नहीं हो क्योंकि यहां पे वीयू क्लियर ल सवाल को तो यहां पर दॉलत यी मदीना जी बूल रहे कि भाई वेस डिवाइस नॉट पर गेमिंग तो बैसिकली यह वीडियो कौन से वीडियो पर कमेंट आप पता तो कि यहां पर एक मैंने वीडियो एक वीडियो बना था सीटस प्ले इन एस 96 एंड्रोइड बॉक्स तो यहां पर भाई मैं कहना जाओंगा आपको की यह सब जो डिवाइस होते हैं एंड्रोइड वॉक्स यह आप गेमिंग के लिए नहीं क्योंकि गेमिंग के लिए जो उनका अच्छे प्रोसेसर और बोलते ना अच्छा कॉन्फिग्रेशन चाइज में रैम जादा हो और बोलत पबजी खेलना है तो पबजी आप नहीं खेल पाओ गया हाओ केल इट बी पॉसिबल सो मेरे इसाब से आप डेफिनिटली इप इस नॉट गूड फो गेमिंग तो मैं आपके कमेंट के साथ जाना चाओंगा जाहिन बाद में अगला सवाल है दिख्षा गुसावी का ओ बोल किये और मेरे इसाब से काफी उनके साथ इंटराक करें काफी अच्छा लगा तो आप सभी को मैं रिकमेंट करूं कि आप जो डिस्क्रिप्शन में डीटेल्स होती हमेशा चेक आउट कीजिए और इसी के साथ ही साथ उस नमबर पर कॉंटक कर सकते हो जहां पर मैंने इस वी गुले का मैं प्लाइन टो बाइवन प्लस टीवी इस बेटर देन एलन एलजी नहीं नो सेल विल दे सर्विसिंग ऑफ टीवी वन प्लस इस अविलेबल एवरी वेरिवेरिं इस बाइंग वन प्लस इस गोड डिसीजन तो राज भाई मैं आपको यह कहना चाहूंगा कि टीवी निकाली है मतब समझ रूसे पहली बार मार्केट में टीवी लेका आप वो टीवी का पिक्टर कॉलिटी उतना अच्छा नहीं है फिलाल मैंने जो एक्सपीडेंस किया दूसरी बात यहां पे एलजी से आप सीधा अपर कर रहे है तो डेफिनिटली मैं आपको रेक्मेंड नहीं करूँगा बाकि आपकी मर्जी तो आइधिंग आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा और यहां तक बातरी सर्विस के बारे में तो यहां पर वनप्रस के फोन की सर्विस तो बहुत अच्छी है मतलब यहां तो उन्होंने की कभी-कभी उन्होंने ना फो आपको एक नंबर मिलने वाली है और पिक्चर कॉलिटी में भी आपको एलजी ही बेस्ट है तो मेरे इसाब से मैं आपको रेकमेंड करूंगा एलजी वनप्लस के लिए शायद मेरा रेकमेंडेशन आप सभी को नहीं होगा और राज नाइक जी आपको भी मैं इंक्लूट कर करता हूं इसमें बाद में अगला कमेंट है इंडियन व्लॉगर ललिता शर्मा तो बेसिकली यहनोंने मुझे हाई वेजा है हाई इसलिए वेजा है क्योंकि हम लोग रिसेंटले एक इवेंट में गया थे मेकर मेला 2020 2020 जो एसके सोमया केजे सॉरी केजे समया कॉलेज में हु आपको हाई करने के लिए तो हाई ललिता जी बाद में अगला सवाल है यहां पर वाल में पास्वन जी का वह बोलते हैं कि भाई ब्रदर वी यू प्रीमियम 50 इंच कैसा रहेगा मैंने बुक किया है तो अगर आपने बुक किया है बधाई आपको वी यू प्रीमियम टीवी अगर आपके पास चांस है अगर आपके स्मौक का है कैंसल करने का तो कैंसल करके आप ले लीजिए वी यू की सिनेमा टीवी एकदम मस्ती इंच की जो प्राइजिंग रखी है रगबग 29,000 रुपीज का आपस है और वो टीवी मेरे साब से एकदम पॉफेक्ट होगी एकद आपके बस मौका है कैंसल करने का तो कैंसल कर लीजिए और बुक कीजिए आपकी वी यू सिनेमा टीवी आइमेजॉन पर अविलेबल है डिस्क्रिप्टिन में लिंक दे रहा हूं और इसी के सासा तो आपको बता दो कि यहाँ पर अमेजॉन का से शुरू होने वाला है कल से मतलब और आज तारीक है 18 कल्स होए 19 19 तारीक से 22 तारीक तक ग्रेट इंडिन फेस्टिवल चालू होने वाला एमेजॉन पर तो डिस्क्रिप्टिन में मैं कुछ लिंक्स छोड़ दे रहा हूं यहाँ पर जहाँ पर पर्चिस कर सकते हो आपके कुछ इंटरस्टिंग टीवी या फिर मेरे रिकमेंडेट टीवी इस लिंक को चेक आउट कीजिए और अगर आपका प्लान है लेने का तो जरूरू उस लिंक को यूस कीजिए तो दोस्तों यहाँ पर आपके जो सवाल है काफी बहुत जादा है लेकिन मुने कोशिच की कि मतलब जादा-जादा सवाल को एंसर कर सबूँ और इसके बाद में एक कॉमन क्वेश्चन आप लोग हमेशा पूस्तों हर एक वीडियो में जो मैं आपको बोलते हैं अभी इस में कीवने में पिक करने वाला जिसको मैं कहना हो कि आप लोग बोलते कि कौन सी टीवी ले कौन सी टीवी अच्छी होगी बज लेकिन इतना भी फरक नहीं है कि आपको तकलीफ होगी भाई कि मैंने LG क्यों नहीं लिया Samsung लेना चाहिए था या Sony क्यों नहीं लिया LG लेना चाहिए ऐसा कभी भी आपको रिग्रेट नहीं होगा मेरी साब से यह चीज को रेक्टिफाय करें कि लिए मैं परस्नली मार्केट म में 19-20 का फरक है उतना फरक नहीं बड़ता तो मैं आपको सजेस्ट करना हो कि Confuse मत होई है कोई भी टीवी लेनी के डाइम पर मतलब स्पेशिल अगर आपका बजट कंस्टेंट नहीं है तो यह बात हो कि बोलते हैं कि मतलब पॉपलर ब्राइंड के बारे में अब मैं बात क आपका क्या मानना है इसी के बारे में तो बस यहां पर अपना Q&A एंड करते हैं आस्क हैपी एपिसोड को यहां पर क्लोज करते हैं मिलते हैं इंट्रेस्टिंग वीडियो में बहुत जल्दी बहुत एक मस्त हमांके दर वीडियो प्लान कर रहा हूं तो हमारे चैनल पे वीडियो में